Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में लेकर आया हूं Reasoning के वो प्रश्न जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं और हर बार परीक्षा में रिपीट होते हैं, वही प्रश्न दोस्तों लेकर आया हूं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर पचास इकतीस नौ बयालीस इक्कीस सात तैतालीस ग्यारह क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन मार्क दोस्तों कहाँ पर दिया गया है? यहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया गया है। तो ये वाली संख्या कैसे आई, ये वाली संख्या कैसे आई, उसी तरीके से ये क्वेश्चन मार्क वाली संख्या आपको मिलेगी। तो ये नौ कैसे आया ये पता करना है। तो नौ कैसे मिलेगा? पचास और इकतीस से आपको क्या मिलेगा दोस्तों? नौ मिलेगा, इतना कंफर्म है। नौ आपको पता लगाना है तो पचास और इकतीस से लगाएंगे। तो पचास और इकतीस से नौ कैसे बन सकता है? अगर मैं दोस्तों पचास प्लस इकतीस दोनों को जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा? इक्यासी हो जाएगा, ठीक है। और इक्यासी को अगर मैं नौ से डिवाइड करूंगा तो कितना मिलेगा? नौ ही मिलेगा। ये नौ मिल गया। देखते हैं यही तरीका क्या इसमें लग रहा है। बयालीस में जोड़ दो इक्कीस को, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, बयालीस में जोड़ दूंगा इक्कीस को, कितना हो जाएगा? बयालीस इक्कीस दो और एक तीन हो जाएगा, चार और दो छः हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नौ दे रखा था, मैंने नौ से डिवाइड किया था। यहाँ सात दे रखा तो क्या सात से डिवाइड करूँगा? सात निम्मा तिरसठ आएगा, नौ बार में कटेगा, लेकिन यहाँ तो सात दे रखा है। यहाँ जब हमने नौ से डिवाइड किया दोस्तों तो यहाँ भी नौ से डिवाइड कीजिए, नौ सत्ते तिरसठ, सात बार में जाएगा, आगे आपका सात यहाँ पर। उम्मीद करता हूँ लॉजिक समझ में आने लगा होगा। यहाँ पर भी इनको जोड़ दो, तैतालीस प्लस ग्यारह कितना हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा आपका चौवन। यहाँ नौ से डिवाइड दिया, यहाँ नौ से दिया, यहाँ भी आप नौ से डिवाइड कर दो, कितनी बारी जाएगा? नौ छक्के चौवन होता है, छः बार में जाएगा। छः किस ऑप्शन में दे रखा है दोस्तों? पहले ही ऑप्शन में दे रखा है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर यहाँ क्या आएगा दोस्तों? छः आएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब आप कहेंगे कि सर्कल में तो अलग अलग टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक टाइप तो आपने बता दिया और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पूछे जाते हैं, तो उनका लॉजिक हम कैसे समझें? तो आज की वीडियो में दोस्तों सर्कल वाले क्वेश्चन लेकर आया हूं और लेकर आया हूं अलग अलग लॉजिक पर जो पूछे जाते हैं, ताकि कभी भी सर्कल वाला क्वेश्चन हो आपसे कभी भी मिस ना हो। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ये भी दोस्तों सर्कल वाला क्वेश्चन है और ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हमें क्या करना है, लॉजिक जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में देखा, इस क्वेश्चन में कोई ना कोई लॉजिक बन रहा होगा। लेकिन सबसे पहले मैं देखूं मिसिंग नंबर कहाँ दिया गया है, यहाँ पर मतलब ऊपर दिया गया है, तो ऊपर मतलब यहाँ पर 26 कैसे है, यहाँ पर 13 कैसे है, उसी तरीके से ये आपको क्वेश्चन मार्क की संख्या मिलेगी।
अगर दोस्तों मैं यहाँ पर संख्याओं को ध्यान से देखूंगा, संख्याओं को क्या करूंगा, ध्यान से देखूंगा, तो मुझे कुछ ना कुछ लॉजिक इसमें दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर पहली संख्या 24 है, यहाँ पहली संख्या 48, यहाँ 96। अगर मैं कहूँ ये 24 का रिलेशन पहली संख्या 48 से है, ठीक है, और यहाँ 48 का संख्या का रिलेशन कितने से है, 96 से। तो 24 से क्या हो 48, 48 से क्या हुआ 96। तो क्या हो रहा है, 24 का मल्टीप्लाई 2 से करेंगे तो 48 और 48 का मल्टीप्लाई 2 से करेंगे तो 96 मिलेगा, ठीक है। पहली संख्या का मल्टीप्लाई 2 से किया पहली संख्या, फिर पहली संख्या का मल्टीप्लाई 2 से किया ये पहली संख्या। अब क्या है, दूसरी संख्या 16 है, दूसरी संख्या 32, दूसरी संख्या 64। 64 से कितना हो रहा है दोस्तों, 32 हो रहा है, मतलब मल्टीप्लाई 2 हो रहा है। और 32 से कितना हो रहा है, 64 हो रहा है, यहाँ भी मल्टीप्लाई दोस्तों 2 हो रहा है। उम्मीद करता हूँ सभी की समझ में बात आ गई होगी। तो यहाँ भी वही रिलेशन है, 13 से क्या हो रहा है 26, मल्टीप्लाई 2 हो रहा है, तो यहाँ भी क्या होगा 26 का मल्टीप्लाई 2, 26 दूनी कितना होता है 52। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, 52 आएगा। किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है। उम्मीद करता हूँ सर्कल का ये प्रश्न भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर हुई दोस्तों बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। यहाँ देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर भी आपको सर्कल वाला क्वेश्चन दिया गया है और इस क्वेश्चन में क्या लॉजिक लग रहा है वो आपको पता करना है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन मार्क जब यहाँ पर है तो ये वाली संख्या कैसे आई, ये वाली कैसे आई, उसी तरीके से दोस्तों ये वाली संख्या मिलेगी। तो ये वाली संख्या 121 है, ये संख्या हमें किससे मिलेगी, 20 और 9 से हमें 121 बनाना है। तो 20 और 9 से 121 कैसे बनाऊंगा? अगर दोस्तों आपको स्क्वायर याद है, क्यूब याद है, तो आपको बहुत हेल्प मिलती है Reasoning में। तो स्क्वायर और क्यूब आपको याद होनी चाहिए। देखिए यहाँ पर क्या है 20, अगर मैं 20 में से 9 घटा दूं, 20 में से 9 घटा दूं कितना बचेगा 11, और 11 का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों 121 होता है, जो यहाँ पर दे रखा है। समझ में आई बात। यहाँ कितना दे रखा है 24, अगर मैं 24 में क्या करूँ माइनस कर दूँ 11 को, कितना बचेगा 24 में से 11 जाएगा दोस्तों 13 बचेगा, और 13 का स्क्वायर कितना होता है 169 होता है, जो यहाँ पर दे रखा है। वही यहाँ पर कीजिए, 32 में से माइनस कर दो दोस्तों 17 को, कितना बचेगा 15 बचेगा, और 15 का आप स्क्वायर करेंगे कितना होता है 225 होता है। किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में आपका 225 दे रखा है। यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं सभी की समझ में क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, और यहाँ पर देखेंगे ये प्रश्न बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, बीच में 19 है, बीच में यहाँ क्या है क्वेश्चन मार्क, तो हमें बीच वाली संख्या फाइंड करनी है। क्वेश्चन मार्क बीच में दिया गया है, तो ये बीच वाली संख्या कैसे आई, ये बीच वाली संख्या कैसे आई, उसी तरीके से दोस्तों ये बीच वाली संख्या आएगी। तो ये वाली बीच वाली संख्या हमें किन संख्याओं से फाइंड करनी है, 7, 4 और 9 से। तो यहाँ पर अगर मैं इनको जोड़ूं, 7 और 4 11, 11 में दोस्तों 9 जोड़ूंगा 20 हो जाएगा, और 20 में से माइनस वन कर दूंगा 19।
ठीक है, यहाँ जोड़ो नौ और तीन बारह, बारह में छः जोड़ेंगे अठारह। ये क्वेश्चन मार्क वाली संख्या इसे छोड़ते हैं, पहले से देखते हैं। यहाँ पर हमने क्या किया, तीनों को जोड़ा, सात चार ग्यारह नौ कितना हो गया, बीस हो गया, माइनस वन कर देंगे तो आपको उन्नीस मिल जाएगा। यहाँ देखिए आठ पाँच, यहाँ देखेंगे बारह आठ बीस, बीस में पाँच जोड़ो कितना हो जाएगा दोस्तों, बारह आठ बीस में पाँच जोड़ा पच्चीस हो जाएगा। यहाँ मैं जोड़ूँ पच्चीस, यहाँ माइनस वन किया, अगर मैं यहाँ भी माइनस वन कर दूँ तो आपको मिलेगा चौबीस, लेकिन यहाँ तो अट्ठाईस दे रखा है, तो ये लॉजिक दोस्तों आपका यहाँ नहीं लगने वाला, कोई दूसरा लॉजिक मिलेगा। देखिए दोस्तों सात चार नौ से उन्नीस बनाना है, अगर पहले मैं इन दोनों का मल्टीप्लाई करूँ कितना हो जाएगा, सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस हो गया। दोनों का हमने क्या किया है, मल्टीप्लाई किया है ऊपर वाली संख्याओं का, और इसको नीचे वाली संख्या को अगर मैं माइनस कर दूं, अट्ठाईस में से नौ जाएगा दोस्तों कितना आएगा, उन्नीस आएगा। इस तरीके से भी हमें उन्नीस मिल गया। वही तरीका यहाँ करूँ, ऊपर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, आठ पंजे कितना हो जाए दोस्तों, चालीस होता है, तो दोनों का मल्टीप्लाई क्या है चालीस, माइनस करूंगा दोस्तों उसमें से बारह, तो मुझे कितना मिल जाएगा, अट्ठाईस मिल जाएगा। वही तो लॉजिक यहाँ पर लगा दीजिए, नौ का मल्टीप्लाई तीन से कर दो, नौ तिया कितना हो जाएगा दोस्तों, सत्ताईस हो जाएगा। नीचे वाली संख्या को माइनस कर दो छः को, कितना बचेगा, इक्कीस बचेगा। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क जगह क्या आ जाएगा दोस्तों, इक्कीस आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ सभी को प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, सबसे ज़्यादा स्टूडेंट इस क्वेश्चन में फंसता है। यहाँ पर आपको क्वेश्चन मार्क है बीच में, तो ये बीच वाली संख्या कैसे आई, ये बीच वाली संख्या कैसे आई, उसी तरीके से दोस्तों ये बीच वाली संख्या आपको मिलेगी। तो ये बीच वाली संख्या आपको बारह कैसे मिलेगी, अगर मैं सभी को जोड़ूंगा तो बारह तो नहीं मिलेगा मुझे। आमने सामने मल्टीप्लाई कर दूं, पाँच चौके बीस, तीन दूनी छः, तब भी आपका दोस्तों बारह नहीं मिलेगा। पाँच चौके बीस, तीन दूनी छः, बीस में से छः घटा दूंगा चौदह मिलेगा, बारह नहीं मिलेगा। क्या करूं दोस्तों, सभी का आपस में मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। पाँच तिरक का पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, साठ का मल्टीप्लाई दो में करूंगा कितना आ जाएगा, एक सौ बीस। हमें क्या चाहिए, बारह। अगर मैं इसे एक सौ बीस में दस से डिवाइड दे दूं तो कितना मिलेगा दोस्तों, बारह मिल जाएगा। सभी का मल्टीप्लाई किया था, मैं यहाँ भी सभी का मल्टीप्लाई करूँ, पाँच छक्के तीस, तीस दूनी साठ, साठ का तीन में करूँगा एक सौ अस्सी हो जाएगा। यहाँ दस से डिवाइड दिया था, यहाँ भी अगर मैं दस से डिवाइड दे दूँ तो क्या बचेगा दोस्तों, अठारह बचेगा। यहाँ आपका अठारह ही तो दे रखा है। बात समझ में आ गई, लॉजिक भी समझ में आने लगा। वही यहाँ पर कीजिए, पाँच दूने का दस, दस दूने का बीस, बीस का नौ में करेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी। यहाँ दस से भाग दिया, यहाँ दस से दिया तो यहाँ भी दस से दे दो, कितना बचेगा दोस्तों, अठारह ही तो बचेगा। अठारह किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपके इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। मैं उम्मीद करता हूं अगर ऐसा प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो फंसेंगे नहीं, उसे करके आएंगे।
इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट फंसता है, लेकिन आज के बाद आपको इसे करके आना है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं जितने भी क्वेश्चन कराए हैं सभी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। दोस्तों धन्यवाद।